Ranji trophy round five दूसरा दिन और क्या कमाल की परफॉर्मेंसेज आज के दिन देखने को मिली हैं। शुरुआत करते हैं बिहार वर्सेस आंध्रा के मैच के साथ, जहां पर बिहार की टीम पहली पारी में एक सौ बयासी रनों पर ऑल आउट हो गई थी और जिसमें nitish reddy ने अच्छी गेंदबाजी इस पूरे सीजन की है। लगातार दो तीन दो तीन विकेट हर पारी में निकाल रहे हैं, तो मैच में चार पांच विकेट के आसपास ऑन एन एवरेज जो है वो हर मैच में देखने को मिल रहे हैं। साथ में बल्लेबाजी में कोई बहुत बड़ी पारी तो नहीं आई है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी पारियां, इंपॉर्टेंट पारियां उनकी तरफ से देखने को मिलती रही हैं। एक सौ बयासी के बिहार के जवाब में आंध्र प्रदेश की टीम ने तीन सौ तेरह रन बना लिए हैं। रिकी हुई जो इस सीजन कुछ अच्छी पारियां खेल चुके हैं, दो सेंचुरीज लगा चुके हैं, उन्होंने एक बार फिर से अट्ठावन रन की पारी खेली। शेख रशीद बहुत प्रॉमिसिंग अंडर नाइनटीन प्लेयर जो दो हज़ार बाईस के अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप से इमर्ज हुए थे, सीएसके की टीम का हिस्सा हैं, वो अभी छिहत्तर रन बना करके खेल रहे हैं और साथ में उनके nitish reddy उनतालीस रन बना करके खेल रहे हैं। तो अच्छी performance, allround performance Nitish Reddy से देखने को मिली है और शेख रशीद भी अच्छा प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। उसके बाद उड़ीसा वर्सेस पौंडीचेरी के मैच की बात की जाए तो उड़ीसा ने पहली पारी में तीन सौ बाईस किए थे, जिसमें गोविंद पोदार के अस्सी रन थे, विप्लव समंत्रे ने बयासी रन की पारी खेली थी और जवाब में पौंडीचेरी की टीम एक सौ सत्ताईस पर चार हो गई है। लेकिन उससे पहले जो गेंदबाजी हुई है पौंडीचेरी की तरफ से इस सीजन, उसको लीड कर रहे हैं गौरव यादव और इस रणजी सीजन में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन चुके हैं। छत्तीस विकेट वो ऑलरेडी ले चुके हैं। बड़ी-बड़ी टीमों के खिलाफ उन्होंने विकेट निकाले हैं और वो फास्ट बॉलर हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं। चाहे स्पिनर हो, चाहे फास्ट बॉलर हो, चाहे एलीट ग्रुप हो या प्लेट ग्रुप हो, सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले प्लेयर अभी की डेट में जो बने हुए हैं वो गौरव यादव। और अभी दूसरी पारी उनको खेलनी है। उन्होंने पांच विकेट इस मैच में अभी तक हासिल किए हैं, साथ में सौरभ यादव ने चार विकेट हासिल किए हैं और पौंडीचेरी के लिए अरुण कार्तिक अभी सतहत्तर रन बना करके खेल रहे हैं। और उड़ीसा की गेंदबाजी की बात अगर करें तो राजेश मोहंती के खाते में जो है वो दो विकेट देखने को मिले। उसके बाद मुंबई वर्सेस बंगाल का मैच, और जहां पर मुंबई का अपर हैंड नजर आ रहा है। मुंबई ने चार सौ बारह रन किए थे पहली पारी में, जिसमें शिवम दुबे ने एक जबरदस्त बहत्तर रनों की पारी खेली थी। तनुष कोटियान कल के नॉट आउट बैट्समैन थे, उन्होंने सड़सठ रन पर फिनिश किया। अथर्व अंकलेकर जो कल के नॉट आउट बैट्समैन थे, उन्होंने छियालीस रन पर खत्म किया। लेकिन जवाब में बंगाल की टीम एक सौ उन्यासी पर सात हो गई है और बंगाल की तरफ से अभी अनस्तु मजूमदार नवासी रन पर खेल रहे हैं और उनके साथ मोहम्मद कैफ आठ रन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। लेकिन पहली पारी में जो बंगाल की गेंदबाजी रही है उसमें सूरज सिंधु बहुत इंप्रेसिव गेंदबाज रहे हैं और जब से इस सीजन इन्होंने खेलना शुरू किया है तब से हर मैच के साथ बेहतर परफॉर्मेंसेस देखने को मिल रही हैं, लगातार कंसिस्टेंट परफॉर्मेंसेस देखने को मिल रही हैं। इस मैच में भी सूरज सिंधु ने छह विकेट निकाले और एक मैच में बल्ले से भी इनकी तरफ से कंट्रीब्यूशन देखने को मिला था। साथ में मोहम्मद कैफ ने भी दो विकेट लिए हैं, तो इनसे भी लगातार ठीक-ठाक परफॉर्मेंसेज आ रही हैं। अब जैसे एक पांच विकेट की परफॉर्मेंस आई थी शुरू में, तो वैसे दोबारा से नहीं आई, लेकिन दो विकेट तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट, इस तरह से सिलसिला इनका भी चल रहा है। सो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि ठीक परफॉर्मेंस जो है वो वहां से भी देखने को मिल रही है। लेकिन मुंबई की गेंदबाजी में अगर देखें तो वहां पर मोहित अवस्थी ने दो विकेट हासिल किए, इनकी तरफ से लगातार अच्छा प्रदर्शन आपको देखने को मिल रहा है। रेस्टन दास भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, ओवरऑल ज्यादा जिक्र इनका हुआ नहीं अब से पहले, तो दो विकेट उन्होंने हासिल किए। और शिवम दुबे बहुत इंप्रेसिव रह रहे हैं, बल्ले के साथ भी गेंद के साथ भी। आज उन्होंने एक नौ ओवर का स्पेल डाला, बत्तीस रन दिए और एक विकेट भी हासिल किया। सो, इस बार Ranji Trophy में शिवम दुबे ने अपनी ऑलराउंड स्किल पर काफी काम किया है, बहुत ज्यादा टाइम दिया है, खेले हैं, एफर्ट पुट ऑन किया है। So at least he is looking for an improvement. ये बहुत अच्छे साइन है इंडियन cricket के पॉइंट ऑफ व्यू से। बल्ले के साथ वो कंट्रीब्यूट भी कर रहे हैं, साथ में गेंद के साथ भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। उसके बाद बात की जाए गोवा वर्सेस तमिलनाडु के मैच की, जहां पर गोवा की टीम पहली पारी में दो सौ इकतालीस रनों पर ऑल आउट हो गई थी और जवाब में तमिलनाडु ने दो सौ तेरह रन तीन विकेट के नुकसान पर बना लिए हैं। एन जगदीशन दो सौ पैंतालीस, तीन सौ इक्कीस और उसके बाद अब ये पिचहत्तर रन की पारी, तो सबसे ज्यादा रन बनाने वाले प्लेयर इस सीजन वो बने हुए हैं। उसके अलावा प्रदोष रंजन पॉल ने भी इकहत्तर रन की पारी खेली तमिलनाडु के लिए। और गेंदबाजी की बात करेंगे तो आर साई किशोर ने पहली पारी में चार विकेट लिए थे। संदीप वॉरियर का प्रदर्शन ओवरऑल अच्छा चल रहा है। और गोवा की गेंदबाजी की बात करें, आप सब ऑफ स्पिनर पूछते हैं तो दर्शन मिसाल, खैर उनके बारे में बात तो नहीं होगी, बट लगातार डोमेस्टिक cricket में विकेट ले रहे हैं, बैटिंग भी कर सकते हैं, बल्ले से अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, कप्तानी भी गोवा की टीम की वो करते रहे। मोहित रेडकर एक डिसेंट ऑफ स्पिनर हैं, यंग हैं, उन्होंने भी एक विकेट इस मैच में हासिल किया है। उसके बाद राजस्थान वर्सेस विदर्भा के मैच की बात की जाए, राजस्थान ने पहली पारी में चार सौ बत्तीस रन किए थे, जवाब में विदर्भा ने तिरानवे रन बना लिए दो विकेट के नुकसान पर। राजस्थान की जो पहली पारी थी वहां पर अजय कुनका ने जो लास्ट में आके तिरासी रन बनाए, और ये वही गेंदबाज है जिन्होंने पिछले मैच में सेकंड लास्ट मैच में फाइफर लिया था और बहुत जबरदस्त लेफ्ट आर्म स्पिन और बड़ी स्किलफुल लेफ्ट आर्म स्पिन इनसे देखने को मिली थी। तो ये एक तरह से मानव सूतर को कम्पीट कर रहे हैं उस टीम में, क्योंकि बल्ले से भी रन बनाने, आज इन्होंने तिरासी रन की पारी खेली डाउन the order, बहुत इंपॉर्टेंट थी कि तीन सौ और चार सौ के बीच का अंतर इन्होंने तय किया और अच्छी गेंदबाजी इनसे देखने को मिल रही है।
तो ओवरऑल राजस्थान की गेंदबाजी की बात करें, बल्लेबाजी की बात, तो खलील अहमद के खाते में एक विकेट था और मानव सुधर के खाते में एक विकेट था, क्योंकि अभी विदर्भा के तिरानवे रन पर दो विकेट ही गिरे हैं। उसके बाद पंजाब और चंडीगढ़ के मैच की बात करें तो बैट्समैन है कि आउट होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। anmolpreet singh 205 रन पर खेल रहे हैं और उनके भाई prabhsimran singh जो है वो इकहत्तर रन पर खेल रहे हैं। तो दोनों भाई जमे हुए हैं और दो दिन में सिर्फ दो विकेट गिरे हैं और 477 रन पंजाब की टीम ने बना लिए। रन थोड़े कम बने because over भी कम फेंके गए। उसके बाद रेलवेज वर्सेस कर्नाटका के मैच की बात करें तो कर्नाटका एक और थ्रिलर खेल रही है। पिछला मैच उन्होंने त्रिपुरा के खिलाफ बहुत ही जबरदस्त था, आखिर में उन्होंने जीता, लेकिन ये वाला मैच भी कुछ ऐसा ही चल रहा है। रेलवेज ने पहली पारी में एक सौ इक्यावन किए थे, जवाब में कर्नाटका ने बनाए एक सौ चौहत्तर, फिर दोबारा से रेलवेज ने 209 रन बना लिए आठ विकेट के नुकसान पर। और दूसरी पारी में मोहम्मद सैफ ने इक्यावन रन किए, पहली पारी में भी उन्होंने 45 रन किए थे। रेलवेज की तरफ से ये वो खिलाड़ी हैं जिनका लगातार अच्छा प्रदर्शन देखने को मिलता रहता है। साथ में सूरज आहूजा जो विकेट कीपर बैट्समैन है, उन्होंने 48 रन की पारी खेली। लेकिन मेन है ना वो कर्नाटका की गेंदबाजी है, because Karnataka के बैट्समैन तो रन बना रही रहे, अब बल्लेबाजों का काम भी गेंदबाज ही कर रहे हैं। पिछले मैच में विजय कुमार बैसक ने एक पचास रन की पारी खेली थी और त्रिपुरा के खिलाफ अपनी टीम को उबारा था। इस मैच में ज्यादा बड़ी पारी तो नहीं थी, 24 रन की पारी थी, क्योंकि एक सौ इक्यावन को पार करने के लिए वो उतने रन की ही जरूरत थी जो उन्होंने डाउन द ऑर्डर पारी खेली और बाकी जो टेलेंडर्स का कंट्रीब्यूशन रहा उसके दम पर ही कर्नाटका ने पहले एक सौ चौहत्तर किए। गेंदबाजी में विद्वत कबीरप्पा मैच में अब तक चार विकेट ले चुके हैं, बासुकी कौशिक के भी चार विकेट हैं और विजय कुमार बैसक पिछले मैच के मैन ऑफ द मैच, इस मैच में वो पांच विकेट ले चुके हैं और बल्ले से इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन उनसे पिछले मैच में भी देखने को मिला था और इस मैच में भी देखने को मिला है। उसके बाद यूपी वर्सेस आसाम के मैच की बात की जाए तो यूपी ने किए 548, आठ विकेट के नुकसान पर पारी डिक्लेयर कर दी। दो दो डबल सेंचुरी देखने को मिली, एक आर्यन जुयाल से जिन्होंने 201 रन बनाए और दूसरे karan sharma. पिछले मैच में मुंबई के वानखेड़े के मैदान में उन्होंने जो बहुत यादगार पारी खेली थी 60 ऑड रनों की, उसका फॉलोअप बहुत अच्छा। ये 208 रन मुझे लगता है कि उनको और कॉन्फिडेंस देंगे, क्योंकि ये वो खिलाड़ी हैं जो डोमेस्टिक cricket में यूपी के लिए बहुत सालों से रन बना रहे थे, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से थोड़ा सा गाड़ी इनकी कुछ अटक सी रही थी और ये टीम से बाहर होने की कगार पर थे। और उसके बाद पिछले मैच की पारी और उसके बाद बैकअप पारी जो आई है 208 रन, बहुत शानदार। जवाब में आसाम की टीम ने सत्तानवे रन बना लिए बिना किसी विकेट के नुकसान के। riyan parag नहीं खेल रहे हैं क्योंकि वो इंजर्ड हैं, पिछले मैच के दौरान वो इंजर्ड हो गए थे। उसके बाद त्रिपुरा वर्सेस गुजरात, तो त्रिपुरा जो पिछले मैच में कर्नाटका के साथ इन्वॉल्व थी एक थ्रिलर में, इस बार गुजरात के साथ लग रही है और हो सकता है कि वो गुजरात की टीम को हरा दे जो वो कर्नाटका को नहीं हरा पाए थे। पहली पारी में त्रिपुरा ने किए सिर्फ एक जवाब में गुजरात ने किए एक सौ बहत्तर, लेकिन त्रिपुरा ने असली काम किया है दूसरी पारी में 330 बना लिए नौ विकेट के नुकसान पर, जिसमें विक्रम कुमार दास के बयासी और manisankar murasingh. गेंदबाजी तो देखिए हमेशा अच्छी करते हैं, बट बीच बीच में ये जो 50, 60, 70 रनों की पारियां हैं ना, ये भी उनसे देखने को मिलती रहती हैं। और उन्होंने इस मैच में बहत्तर रन की पारी खेली, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन था नंबर नौ के बैट्समैन शंकर पॉल का, जो 50 रन पर अभी भी not out खेल रहे हैं, क्योंकि त्रिपुरा का एक विकेट बाकी है और 300 के आसपास की लीड त्रिपुरा की टीम के पास है। चौथी पारी में गुजरात को 300 से ज्यादा रन चेज करना इतना आसान नहीं होगा। गुजरात की टीम अच्छी है, अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन त्रिपुरा उनको चैलेंज कर सकती है। Then services versus Haryana के मैच की बात करें, पहली पारी में सर्विसेज ने 108 किए, लेकिन हरियाणा ने भी सिर्फ 103 ही किए। दूसरी पारी में सर्विसेज ने 78 रन चार विकेट के नुकसान पर बना लिए। हरियाणा की बल्लेबाजी की बात करें तो राहुल तेवतिया इकतीस रन उन्होंने बनाए और मैच में हाईएस्ट रन गेटर वो हैं हरियाणा की तरफ से। उसके अलावा सर्विसेज की गेंदबाजी की बात करें तो पहली पारी में पुलकित नारंग ने तीन विकेट लिए और वरुण चौधरी ने तीन विकेट लिए। वरुण चौधरी लगातार अच्छा प्रदर्शन डोमेस्टिक cricket में सर्विसेज के लिए गेंदबाजी में करते रहे। हरियाणा की गेंदबाजी की बात करें तो अंशुल कंबोज ने इस मैच में अच्छा प्रदर्शन किया है। पहली पारी में तीन विकेट थे और दूसरी पारी में भी उन्होंने तीन विकेट लिए हैं। Then Baroda versus Delhi का मैच, जहां पर बड़ौदा ने 400 रन पांच विकेट के नुकसान पर बना लिए हैं। ज्योतनील सिंह जो है 215 रन पर खेल रहे हैं और उनके साथ अतीत सेठ 22 रन पर not out हैं। उसके बाद सौराष्ट्र वर्सेस महाराष्ट्र का मैच, पहली पारी में सौराष्ट्र ने 202 किए, महाराष्ट्र को एक सौ उनसठ रनों पर ऑल आउट किया, जिसमें धर्मेंद्र जडेजा के चार विकेट थे, पार्थ भूत के दो विकेट थे और युवराज सिंह डोडिया के तीन विकेट थे। लेकिन दूसरी पारी जो सौराष्ट्र की रही है उसमें कमाल किया है hitesh walunj, महाराष्ट्र की तरफ से खेलने वाले लेफ्ट आर्म स्पिनर, जिन्होंने पहली पारी में छह विकेट लिए थे और दूसरी पारी में आठ विकेट लिए। मैच में टोटल चौदह विकेट उन्होंने लिए और इसके साथ उनका टाई है गौरव यादव के साथ, दोनों के छत्तीस छत्तीस विकेट हैं इस वक्त Ranji Trophy के इस सीजन में। और दूसरी पारी में सौराष्ट्र के सिर्फ एक सौ चौसठ रन बने हैं और टीम बहुत अच्छी सिचुएशन में नजर नहीं आ रही है। सो hitesh walunj की जबरदस्त लेफ्ट आर्म स्पिन चल रही है इस सीजन और लगातार अच्छे विकेट्स निकाल रहे हैं। तो दोस्तों ये था ओवरऑल Ranji Trophy Round 5 के दूसरे दिन की परफॉर्मेंसेस का हाल। आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप सब सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते। Thank you.